Hello UPSC एस्पिरेंट, और कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। करंट अफेयर की जो सीरीज चल रही है उसमें हम लोग अगस्त के TOP20 टॉपिक्स उठाए हैं। विश्वास करिए इतना बहुत है, बहुत बहुत ज़्यादा होगा आपके लिए। इसमें सब कुछ प्री मेंस दोनों से आप इंक्लूड कर सकते हैं। हाँ, एक बात और, अगर आप एडिटोरियल्स पे आ रहे हैं तो एडिटोरियल का ये मुद्दा नहीं है। हाँ, छोटे-छोटे पॉइंट्स जो आप मेंस में भी लिख सकते हैं, प्रीलिम्स के लिए तो खासकर इंपॉर्टेंट है ही, खासकर हमने इसको प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा फोकस किया है। ठीक है, तो एक बात ध्यान रखनी है, 20 टॉपिक्स 10 पहले हो चुके हैं और ये इसका दूसरा पार्ट है। आज हम लोग 11 मतलब नंबर 11 से शुरू करेंगे, 10 तक हमने कंप्लीट कर लिए थे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। अ, 11 पॉइंट हमारा है रामसर अभिस-, अभिसमय, मतलब रामसर जो कन्वेंशन है उसके तहत कुछ बातें आई हैं। भारत में कुल मिला के 75 आर्द्र भूमियां हैं जो अभी तक इसके तहत नामित हो चुकी हैं, मतलब रामसर अभिसमय के तहत हैं। ध्यान रखना है, लगभग 75 अभी इस समय। हो सकता है जब तक Exam हो तो डेटा बदल जाए, तो थोड़ा सा उस समय भी करंट अफेयर में अगर मुद्दा आएगा तो हम लोग ध्यान रखेंगे। आगे 1971 में यह रामसर अभिसमय लागू हुआ था। यह एक अंतर सरकारी संधि है, मतलब सरकारों के द्वारा बैठ के एक मीटिंग की गई और उस मीटिंग को सबने कहा कि हम, हम लागू करेंगे। बस इस बात को ध्यान रखना है। 5 औपचारिक रूप से मान्यता पर अंतर्राष्ट्रीय संगठन भागीदार बने हैं। तो कुल 5, इनको ध्यान रखना है। ये UPSC हो सकता है हमसे जब क्वेश्चन पूछे इस लेवल पे आके, तो यहाँ से हो सकता है ये पूछ ले कि रामसर जो कन्वेंशन है उसमें कौन-कौन से संगठन भागीदार हैं। तो 5 औपचारिक रूप से, ठीक है। तो पहला कौन सा है? बर्ड लाइफ इंटरनेशनल, जिसे हम बर्ड लाइफ इंटरनेशनल कहते हैं, एक ये। दूसरा है IUCN, इसको ध्यान रखना है। दूसरा है IWMI, जिसे हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय जल प्रबंधन संस्थान। और तीसरा है वेटलैंड इंटरनेशनल, चौथा मतलब। उसके बाद अंतिम है world wide fund for nature, WWF। तो ये 5 नहीं भूलना है, विश्वास करिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछ लेगा ना और किसी को और डाल देगा इसमें तो गलती हो जाएगी। ठीक, एक स्टेप अंदर है ये बातें, तो इस बात को नहीं भूलना है। नंबर 1 फिर से बता दे रहा हूँ, वर्ल्ड लाइफ इंटरनेशनल, दूसरा है IUCN, तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय जल प्रबंधन संस्थान, मतलब इंटरनेशनल, अ, वाटर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट, ठीक है। अगला है वेटलैंड इंटरनेशनल, और उसके बाद है world wide fund for nature WWF। ठीक, ये 5 ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। तकनीकी विकास, प्रदूषण या अन्य मानवीय हस्तक्षेप से अगर कोई संभावित रूप से जोखिम है, जोखिम वाली आर्द्रभूमि है, तो उसको मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया जाता है। एक बात ध्यान रखिएगा, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में वही आर्द्रभूमि शामिल की जाती है जिसमें प्रदूषण बहुत ज़्यादा हो गया है, या वह जो, अ, आर्द्रभूमि है वह इतनी ज़्यादा प्रदूषित है कि उसको तकनीकी रूप से अब उसमें विकास नहीं हो पा रहा है, मतलब नेचुरल तरीके से विकास नहीं हो पा रहा है, उसको हम मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में रखते हैं, जिससे क्या हो उस पर अलग से ध्यान दिया जाए। ठीक है, तो ये कुछ बातें रामसर अभिसमय के बारे में जानिएगा। अलग से अगर आपको पढ़ना है डिटेल में तो उसको आप गूगल पे सर्च कर लीजिए, सब कुछ मिल जाएगा। मुझे लगता है इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हाँ, कुछ बातें क्यों लगाया गया, कहाँ लगाया गया, थोड़ा डिटेल में जानना चाहते हैं तो जानते ही हैं, बहुत कुछ है, लेकिन हम लोग करंट अफेयर पढ़ना है, टॉपिक्स क्या क्या इंपॉर्टेंट हैं। तो ये पांच संस्था और मॉन्टेक्स रिकॉर्ड क्या है ये इंपॉर्टेंट है, और अभी तक कितनी नामित है, खबरों में रहा है इसलिए ले लिया था मैंने। अगली बात करते हैं हाथी की। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी लगातार जानवरों पे पूछती है, तो हाथी को पूछा जा सकता है। क्यों? क्योंकि एक इंपॉर्टेंट बात है। आइए समझते हैं क्या। सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा, हाथी जो है वो सबसे ज़्यादा कर्नाटक में पाई जाती है, छः हज़ार उनचास के आसपास उनकी आबादी है। उसके बाद असम, फिर केरल। ठीक, तो ये क्रोनोलॉजी ध्यान रखिएगा। हो सकता है आपसे यूपीएससी जो ऑप्शन दे तो उसमें हो सकता है असम या केरल का ऑप्शन डाल दे, सबसे ज़्यादा हाथी पाए जाते हैं, कर्नाटक नहीं पता होगा तो नुकसान हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं, संरक्षण स्थिति क्या है भारत में। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले भारतीय वन्यजीव अधिनियम जो उन्नीस सौ बहत्तर है उसके तहत अनुसूची वन में शामिल है। अनुसूची वन में वो शामिल होते हैं जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो अनुसूची वन में शामिल है। उसके बाद साइट्स, एक ये भी जानते हैं कि एक तरह का कन्वेंशन है, तो इसमें भी इसके परिशिष्ट वन में शामिल किया गया है। और आई यू सी एन की जो लिस्ट है उसके अंदर एंडेंजर्ड है। क्या है? एंडेंजर्ड। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन अगर क्रिटिकली एंडेंजर्ड हो तब गलत काट दीजिएगा। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखना है, सिर्फ एंडेंजर्ड स्पीसीज के रूप में कहा गया है। ठीक, तीन बातें Most Important. अगला, अगस्त मलाई हाथी रिजर्व को इकतीसवें हाथी रिजर्व के रूप में अधिसूचित किया गया है अभी जल्द में, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इकतीसवें तो हाथी रिजर्व है, तो ये भी ऑप्शन में हो सकता है पूछ ले कि अभी तक कितने रिजर्व हैं, तो थर्टी वन। लेकिन अगस्त मलाई जो हाथी रिजर्व है उसका विस्तार कितना कितना है, तमिलनाडु से लेकर कन्याकुमारी और तिरुनेलवेली, क्या लिखा है, तिरुनेलवेली तक है ना, कोई जगह है, ध्यान रखिएगा। एक बार गूगल पे सर्च कर लेंगे या मैप में तो आपको चीज़ें मिल जाएंगी। वैसे तमिलनाडु का ही पूरा क्षेत्र, आधा क्षेत्र मतलब जो नीचे है कन्याकुमारी की तरफ, वो पूरा क्षेत्र सम्मिलित किया गया है। यहाँ तक कोई समस्या? आगे एक बात ध्यान रखना है कि monitoring the illegal killing of elephant MIKE, तो आपसे ये भी यूपीएससी का शायद ये क्वेश्चन आया भी था एक बार कि माइक जो है ये किससे संबंधित है, मतलब माइक परियोजना। तो ये ध्यान रखिएगा, यह एक अंतर्राष्ट्रीय प्रयास है एशिया और अफ्रीका में हाथियों के संरक्षण के लिए। एशिया और अफ्रीका, ध्यान रखना, दोनों अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण है, ध्यान रखना अंतर्राष्ट्रीय, भूलना मत, इंटरनेशनल की बात करेगा, ठीक है। Monitoring the illegal killing of elephant. होता क्या है ना, कभी-कभी चीज़ें अचानक से नज़रों से गुजरती हैं लेकिन एग्जैक्ट मेथड पे हम भूल जाते हैं, लेकिन ध्यान रखना है क्या माइक किसके लिए है, एलिफेंट के लिए है, ये एशिया और अफ्रीका। हो सकता है एशिया के साथ किसी और को जोड़ दे या एशिया के साथ किसी देश को जोड़ दे कि ये ये देश है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन गलत हो जाएगा, एशिया और अफ्रीका दोनों है। अगली बात करते हैं नंबर थर्टीन, ओजोन क्षयकारी पदार्थ। ये सब समझ लीजिए ऐसे टॉपिक्स हैं यूपीएससी के ना जो हमेशा रेगुलर वे में यूपीएससी नज़र रखती है, तो हम लोग को भी ऐसे ही टॉपिक पे नज़र रखना है, बिना मतलब की चीज़ें तो पढ़ना ही नहीं है, ठीक है। आइए इसको बोलते हैं ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस। ये क्या होते हैं, इनको शॉर्टकट ओडीएस कहते हैं, तो ओडीएस नाम से ही ध्यान रखिएगा। मतलब ऐसे पदार्थ जो ओजोन को क्षय करते हैं, मतलब ओजोन को नुकसान पहुंचाते हैं। ध्यान रखिएगा, ऐसे जब ओजोन का क्षय बहुत ज़्यादा होने लगा था तो एक प्रोटोकॉल लाया गया था जिसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहते हैं, कब, उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है। इसके साथ क्या हुआ था, उत्पादन और उपभोग में नियंत्रण करना, किसको, ओडीएस को, मतलब जो भी ऐसे सब्सटेंस है, जो भी ऐसे पदार्थ हैं, उनका रोक लगाई जाए। तो ऐसे कौन-कौन से पदार्थ हैं, ध्यान रखना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसे सीएफसी कहते हैं, उसका ही एक अलग वर्जन है जिसे एचसीएफसी कहते हैं, ध्यान रखना। अगला हैलोन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो इन सब के भी ना कई टाइप हैं, हैलोन के ही कई टाइप हैं, लेकिन हैलोन क्या है, एक परिवार है। उसी तरह क्लोरोफ्लोरोकार्बन एक परिवार है, इसके अंदर बहुत सारे हैं, ठीक। तो हमें सिर्फ इन बातों को ध्यान रखना है। अगला कार्बन टेट्राक्लोराइड, मिथाइल ब्रोमाइड, उसके बाद है ब्रोमोक्लोराइड और फिर है ब्रोमोक्लोरोमीथेन, ठीक है। इतने सारे पॉइंट हैं, इनको ध्यान रखना। किस लिए, ओजोन क्षयकारी पदार्थ हैं। इनका प्रयोग कहाँ कहाँ होता है, देखो रेफ्रिजरेटर, आपकी जो फ्रिज है घर में वो, एसी है वो, या जो अग्निशमक यंत्र होते हैं, मतलब जो आग बुझाने के काम आता है वो, फोम वगैरह में, औद्योगिक साल्वेंट, साल्वेंट मतलब होता है ना कि आप एक कह सकते हो कि डाई क्लीनिंग टाइप का उसमें, ठीक है। एरोसोल स्प्रे, ठीक है, जो आप कीटाणु मारने के लिए जो स्प्रे यूज करते हैं वो सब। उसके बाद है फिगमेंटस, ये क्या है, एक भी, ये भी एक टाइप का यही है कि जो साफ सफाई करने काम आता है, ठीक है, या आ, कह सकते हो आप कि खुशबू के रूप में, ठीक है, ऐसा ही, बस नाम याद रखना। अगला विद्युत उपकरणों में उपयोग होता है, कुछ उपकरणों में, तो अगर ऑप्शन देगा तो गलत मत काटिएगा, बिल्कुल भी होता है प्रयोग। अगला डाई क्लीनिंग, जो आप आ, कपड़े देते हैं ना डाई क्लीनिंग करने के लिए वो, तो ये क्या है, इनका उपयोग यहाँ यहाँ होता है, ये ये हैं। और ध्यान रखना है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके लिए था, ओजोन क्षयकारी पदार्थों के लिए। बस इतनी बातें ध्यान रखिएगा, काम होता जाएगा, ठीक। हमने कितना कर लिया, थर्टीन। अगली बात करते हैं नंबर फोर्टीन की। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट नज़रों में रहा है, तो हो सकता है ये नया सब्सटेंस है, ध्यान रखना, ठीक।
पर एंड पॉली अल्कलाइल सब्सटेंस, जिसे F P F A S कहा जाता है। हिंदी में मैंने लिखा है, क्या लिखा है, पर एंड पॉली अल्कलाइल पदार्थ, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ होता है और इसके बारे में क्या है, पहले उपयोग जान लेते हैं। देखो उपयोग सबसे पहले ध्यान रखना, जो आजकल नॉन स्टिक बर्तन आते हैं या खाना बनाने हेतु तो जो भी बर्तन आते हैं जो नॉन स्टिक हैं उनमें इसका प्रयोग होता है, ठीक। अग्निशमन फोम में, जो आग को बुझाने में फोम यूज किया जाता है उसमें, पानी या तेल प्रूफ कपड़ों को बनाने में, जैसे जानते हैं ना रेन, जब बरसात आती है तो आप क्या पहनते हैं, रेन कोट पहनते हैं, तो या तेल से प्रूफ कपड़ों को बनाने में ही भी इसका प्रयोग होता है। जैवनाशी जैसे स्प्रे है ना, एक तरह की साफ सफाई करने में जो छोटा मोटा हम लोग बायोसाइड्स का यूज करते हैं उसमें, और फूड पैकेजिंग में, ये बातें ध्यान रखना है। तो ये कितना खतरनाक हो सकता है सोचिए, यहाँ मतलब <laughs> किसके घर में नहीं होगी ये सब चीज़ें यार, है ना। तो ये कहीं ना कहीं क्या है, नुकसानदायक है। अगली बात करते हैं कि इसको क्यों ये नुकसानदायक है। पहला, ये फॉरएवर केमिकल है, मतलब इस बहुत लंबा जीवन काल होता है, इतनी जल्दी केमिकल्स ख़त्म नहीं होते हैं, ठीक है। इस वजह से स्टॉकहोम समझौता हुआ था इसके तहत, उसमें इसको सूचीबद्ध किया गया था। तो स्टॉकहोम समझौता क्या है, एक अंतर सरकारी संधि है जो मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को अस्थायी कार्बनिक प्रदूषण से बचाने में मदद करती है, ठीक। बस इससे ज़्यादा नहीं जानना है, क्यों? क्योंकि इतना जो करंट अफेयर है उसमें आपसे यूपीएससी यही पूछ लेगा इसका उपयोग क्या है, ठीक, किस समझौते के अंतर्गत बात कही गई है, क्या बात कही गई है, और ये किस टाइप का केमिकल है। बस इतना ही हमें भी जानना है, इससे ज़्यादा क्या है। चलिए अब आगे देखते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल ध्यान रखिएगा, एज इट इज़ बना लीजिए, विश्वास करिए बहुत बेनिफिट मिलेगा। जिस दिन आपका ये 18-20 महीने का दो दो पेज के ये 24-25 नोट पे, पेज के ये हो गए ना तैयार, विश्वास करिए प्रीलिम्स में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आना है, ठीक है। हाँ, एक आध क्वेश्चन यूपीएससी है इधर उधर आ गया तो जाने दीजिए, लेकिन हमें टारगेट उतना ही करना है, बहुत ज़्यादा करंट अफेयर के पीछे नहीं भागना है, ध्यान रखिएगा। बहुत ज़्यादा भागोगे ना तो इतना कुछ है, विश्वास करिए। मैं तो एक बार देख रहा था जो ये वनडे एग्ज़ाम वाले यूट्यूब पे आते हैं, वो भाई क्या पढ़ा रहे हैं, मतलब कि अभी भी वो लोग कॉमनवेल्थ गेम के ऊपर क्वेश्चन के बारे में बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा पदक किसने जीता है ना, अ, कुल भारत ने पदक कितने जीते, मीराबाई चानू ने क्या जीता, ठीक है। ये अब आप खुद सोचो ना, इस टाइप की चीज़ें यूट्यूब पे भरमार पड़ी हैं और नाम कहीं ना कहीं वो लोग यूपीएससी भी वहाँ लिख देते हैं। तो प्लीज़ थोड़ा सा सजग हो जाइए, बिना मतलब की चीज़ें नहीं, टू द पॉइंट. और जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं कह रहा हूँ हमेशा आप अपने साथ रखिए, वो आपको एक सही राह दिखाएंगे, ठीक।
भटकना नहीं है। अगली बात करते हैं नंबर 15, लिखा है फॉल्कन मार्क वाटर इंडेक्स। ये स्ट्रेस इंडेक्स है एक तरह से, वाटर स्ट्रेस मतलब पानी की कमी कहाँ है और कितना पानी हो उस जगह पे तो माना जाएगा स्थिति ठीक है। तो ये Falcon mark water stress index ध्यान रखना, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का एक क्या है मुझे याद नहीं है, एक बार सर्च कर लीजिएगा गूगल पे कि किसके द्वारा बनाया गया था, मुझे भी लिखना है। मैंने एरो बनाया, यहाँ स्पेस दिया इसीलिए क्योंकि मुझे यहाँ पे लिखना है कि यह किसके द्वारा है, ठीक है। तो आप भी एक बार गूगल सर्च कर लीजिएगा। क्यों छोड़ा हूँ पता है, रीज़न क्या है, मैं चाहता तो लिख देता। रीज़न क्या है कि मैं आपको बता रहा हूँ तो आप भी थोड़ा सा रिसर्च कीजिए, थोड़ा सा गूगल पे सर्च कीजिए, चीज़ें मिलेंगी। चलिए आगे बात करते हैं। ध्यान रखना 1700 घन मीटर से अगर 1700 घन मीटर तक पानी है या उससे कम है तो ध्यान रखना प्रति व्यक्ति कम जल उपलब्धता वाले क्षेत्र माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माना जाता है कि वाटर स्ट्रेस है, मतलब जल की उपलब्धता क्या है, कम है, ठीक। अगली बात करेंगे 1000 घन मीटर की बात करेंगे तो यहाँ पे जल का जो अभाव है वो ग्रस्तता है, मतलब बहुत ज़्यादा स्थिति का खराब है, मतलब जल की जो उपलब्धता है वो बहुत ज़्यादा कम है। अगर कहीं 500 घन मीटर है, ये समझ लीजिए वहाँ तो सूखा है, पूर्णतः जल का अभाव है, यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उनके लिए बहुत नुकसान है। तो प्रति व्यक्ति जो वाटर होना चाहिए वो कम से कम 1700 घन मीटर तो होना ही चाहिए, ये इंडेक्स बताता है हमें। तो UPSC के मेंस में भी तो इसको यूज कर सकते हो, जब भी वाटर स्ट्रेप पे या कहीं पे भी क्वेश्चन पूछेगा तो भूलना नहीं है, Falcon mark water stress index विश्व में सबसे ज़्यादा क्या किया जाना है, इस्तेमाल किया जाने वाला इंडेक्स है ये, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं नंबर 16, जिसका नाम है क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन। ये थोड़ा साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जुड़ रहा है। देखिए क्वांटम लगातार UPSC अगर आप देखेंगे तीन चार साल ही क्वांटम पे क्वेश्चन आया ही आया है, तो एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वांटम की की डिस्ट्रीब्यूशन ये होता क्या है, देखो एक बेसिक बात बता दूं, जैसे मान लो आपको किसी को ईमेल करना है और ईमेल में आपको एक फ़ाइल जोड़नी है, मान लेते हैं आपने किसी को ईमेल कर दिया। अब मान लीजिए उस ईमेल को किसी के द्वारा हैक कर लिया गया है, किसी की ईमेल आईडी। अब ऐसा होता ही है, जनरल सी बात है, ऐसा हो रहा है समाज में। अगर हैक कर लिया गया है तो वो जो आपने पीडीएफ फाइल भेजा है तो वो तो किस कोई भी पढ़ सकता है ना। फिर भाई जो बंदा हैक किया वो तो पढ़ सकता है और वहाँ से डेटा निकाल सकता है। तो इस चीज़ को रोकने के लिए क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन का प्रयोग होगा। मतलब एक संचार प्रौद्योगिकी है, दो पक्ष एक साझा गोपनीय कुंजी उत्पन्न करते हैं तथा मैसेज को इनक्रिप्टेड और डिक्रिप्टेड करने के लिए किया जाता है। मतलब मान लो मैंने आपको मैसेज किया, तो उसमें मैं क्या करूँगा, एक इनक्रिप्टेड कोडिंग के साथ मैं अपने उस पीडीएफ को सेव कर दूंगा। अब जब वो पीडीएफ आपके पास पहुंचेगी तो आपको डिस्क्रिप्टेड करने के लिए वो ऑलरेडी कुंजी होगी, वो मैं आपको पहले से दे दूंगा कहीं और से। तो क्या होगा, उस कुंजी जब अब तक आप नहीं डालेंगे तब तक वो डिस्क्रिप्टेड होगा भी नहीं, खुलेगा भी तो ऐसा खुलेगा कि उसको कोई पढ़ने लायक उसमें चीज़ें होंगी ही नहीं। तो ये क्या है, क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन है। की मतलब कुंजी, ध्यान रखना, यह एक गोपनीय कुंजी है जो किसी भेजित द्वारा द्वारा और जो रिसीवर है मतलब सेंडर और रिसीवर के बीच में क्या काम करता है, एक साझा गोपनीय कुंजी का काम करता है। ठीक, अगली बात, यहाँ उपयोगकर्ता बिना किसी चिंता के, मतलब बिल्कुल टेंशन फ्री है, तो वो क्या कर सकता है, डेटा संचारित कर सकता है जो पारंपरिक संचार माध्यम की तुलना में सुरक्षित माना जाता है, बहुत ज़्यादा सेफ माना जाता है। ठीक है, तो क्योंकि क्वांटम की दुनिया लगातार आगे बढ़ रही है। और एक बात और ध्यान रखना है, जो क्वांटम की होती है ना, या क्वांटम जो तकनीकें होती हैं उसमें जीरो और वन दोनों साथ साथ काम करता है। ठीक, तो UPSC अगर ऑप्शन में डाले तो अब तो वैसे यार मुझे लगता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे तो वहाँ पे क्वांटम तो आप अच्छे से पढ़ेंगे ही ना, क्वांटम टेक्नोलॉजी, तो बस थोड़ा सा ये भी ऐड करते चलिएगा, ये एक नया पॉइंट मिला है। आगे काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा पॉइंट नंबर 17, वो है हाइड्रोजन फ्यूल सेल। ये एक नया शब्द है ना, हाइड्रोजन फ्यूल सेल। ऐसे क्वेश्चन ध्यान रखिए, UPSC बहुत बहुत पूछती है, तो ध्यान रखना है क्या है हाइड्रोजन फ्यूल सेल। आपको सर्च क्या करना है, CSIR के द्वारा निर्मित है, तो CSIR है क्या, है ना, एक संस्था है भारत सरकार की, तो इसको क्या करना, सर्च करिएगा, आप सर्च जरूर करिएगा C I S, C S I R का फुल फॉर्म क्या होता है, हाइड्रोजन फ्यूल सेल। ठीक, क्या है देखिए, विद्युत रसायन ऊर्जा रूपांतरण उपकरण है। क्या है, विद्युत रासायनिक ऊर्जा रूपांतरण, मतलब रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगा। कैसे करेगा, हाइड्रोजन और वायु का प्रयोग करके। मतलब हाइड्रोजन है ऑलरेडी हमने डाल रखा है उस इंजन के अंदर, उसके साथ वायु मिलेगी तो क्या होगा, विद्युत निकलेगी, ऊष्मा तो उत्पन्न होगी होगी और जल उत्पन्न होगा, मतलब कोई कार्बन उत्पन्न होना ही नहीं है। अब मान लो ऐसी इलेक्ट्रिक बाइक, इलेक्ट्रिक बाइक में आपको मिली जिसमें आप हाइड्रोजन फ्यूल यूज कर रहे हैं, तो वो हाइड्रोजन फ्यूल क्या करेगा, वायु के साथ उपयोग करेगा और विद्युत बना लेगा। इस ऊष्मा तो मिलेगी ही मिलेगी आपको, क्योंकि बिना उससे तो गाड़ी चलेगी नहीं, और जल निकलेगा, तो मतलब कार्बन नहीं। लेकिन याद रखिए बहुत खतरनाक है, अभी बहुत ज़्यादा ना इस पे, उम, रिसर्च चल रहा है कि क्योंकि हाइड्रोजन बहुत तेज़ी से जलने लगता है, बहुत तेज़ी से एक तरह से विस्फोट कर सकता है, अगर सही से उसका उपयोग नहीं किया गया ना तो जल जाएगा। रि-, आज वैसे नॉर्मल गाड़ी आप देख रहे हैं कि जितने भी इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रिक बाइक आ रही है उसमें आग लग रही थी, याद कीजिए ओला की गाड़ी आई थी या बहुत सारे कंपनियों की गाड़ी जिसमें आग लग जा रही थी। वो रीज़न क्या है कि वो लोग सोचिए ना, वो हाइड्रोजन फ्यूल अभी यूज नहीं कर रहे, वो तो बैटरी यूज कर रहे हैं।
लेकिन हाइड्रोजन फ्यूल यूज करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा खतरा बढ़ जाएगा, इसीलिए उस खतरों को पहले कम करना है, उसके बाद इसका उपयोग करना है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये, क्यों नज़रों में रहा? क्योंकि अभी हाइड्रोजन फ्यूल एक सेल बस का क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है, वो बस चलाई जा रही है, तो इस वजह से हाइड्रोजन फ्यूल इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान रखना है क्या, हाइड्रोजन वायु के साथ मिलके ऊष्मा बनाएगा। ठीक, चलिए आगे, उपयोग कहाँ होगा इसका? सीधी सी बात है परिवहन क्षेत्र में, औद्योगिक और आवासीय बिजली बनाने में भी इसका फायदा हो सकता है, और पोर्टेबल बैटरी जैसे लैपटॉप, मोबाइल, इन सब में भी इसका उपयोग हो सकता है बहुत बेहतर ढंग से। ठीक है, चलिए ये हो गया हमारा सत्रह। अगली बात करते हैं अट्ठारह, जिसे हम कहते हैं, एक शब्द मिला था वेटलग्यूज। ये वेटलग्यूज क्या है? एक लाल विशालकाय, क्या है? एक लाल विशालकाय तारा जो अपने अंतिम चरण में मरता हुआ तारा होता है, मतलब उसकी डेथ होने वाली है, और विशालकाय लाल तारा है। कैसा है? लाल तारा। ध्यान रखना, खबरों में रहा वेल्टेग्यूज शब्द किससे संबंधित है? यूपीएससी ने अगर ऐसा पूछा तो ध्यान रखिएगा, लाल विशालकाय तारा जो अंतरिक्ष में, और जैसे होता क्या है ना, जो ऐसे तारे होते हैं वो पहले बहुत चमकीले होते हैं, धीरे धीरे क्या होता है वो बहुत बड़े लाल के रूप में, लाल गुच्छे के रूप में आएंगे, फिर क्या होगा उनमें धीरे धीरे ब्लैक होल में कन्वर्टेशन, कन्वर्जन होने लगता है। तो इस वजह से इनको लाल तारा कहते हैं, क्योंकि ये अपनी चमक कुछ ज़्यादा ही बिखेरने लगते हैं। ठीक है, अंतिम चरण में मरता हुआ तारा है, बात को नहीं भूलेगा बेटेलग्यूज। ठीक है, चलिए अगला है स्माइल योजना, काफ़ी ज़्यादा खबरों में रही है आजकल। क्यों? क्योंकि नगरों में जो भिक्षा मांगते हैं ना, भिक्षावृत्ति में जो लोग शामिल हैं, उनका पुनर्वास करने के लिए एक प्रयास किया गया है भारत सरकार की तरफ से। तो कौन सा मंत्रालय है? ध्यान रखना, मंत्रालय इंपॉर्टेंट है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के तहत ये काम किया जा रहा है। स्माइल योजना लाई गई है, इसलिए जो भी लोग भिक्षा मांग रहे हैं उनको क्या करना है, पुनर्वास करना है। सीधा सीधा टॉपिक जुड़ता है यूपीएससी से, ध्यान रखना। सामाजिक न्याय बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में आपके मेन सेक्टर में जुड़ता ही है, किसमें, GS Paper 2 में। तो हम लोग वहाँ तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला है लंपी त्वचा रोग, लगातार खबरों में रहा है। क्यों? क्योंकि जान रहे होंगे बहुत सारे गाय पशु के आपने देखे होंगे बहुत बड़े बड़े फोड़े टाइप के हो जा रहे हैं। तो वो लंपी त्वचा रोग क्या है, ध्यान रखना, कैप्री प्रॉक्स वायरस के कारण होता है, जो गोट मतलब बकरी या सी पॉक्स के परिवार से संबंधित है। नंबर एक, मवेशियों में हो रहा है। कैसे हो रहा है याद करिए, गाय या भैंस अगर आपने देखा हो गाँव में, अगर नज़दीक गए होंगे तो गाय या भैंस के ऊपर छोटे छोटे कीड़े लगे होते हैं, ठीक है, जिसे कीट कहा जाता है। उनमें ना ये संक्रमण घुस जाता है और वो लोग खून के जरिए क्या करते हैं, उस पशुओं में या उस मवेशी में वो फैल जाता है, जिससे वो क्या होता है, मवेशी उस वायरस का संक्रमण हो जाता है। तो वो कौन सा वायरस है, कैप्री पॉक्स वायरस। नाम याद रखिएगा, कैप्री पॉक्स वायरस। और किस परिवार से संबंधित है, गोट और शीप के पॉक्स के परिवार से संबंधित है लंपी त्वचा रोग। ठीक, ये रहे हमारे 20 पॉइंट किसके, अगस्त के। मुझे लगता है बहुत बढ़िया पॉइंट है, बस इतना कर लीजिए, सितंबर का लेके आऊँगा जल्द, ठीक है। लेकिन मैं सोच ये रहा था कि जनवरी से शुरू किया जाए या एक एक करके पीछे चलते हैं। मतलब अभी मैंने दिसा अगस्त कंप्लीट किया है तो इसके पहले कौन सा है, जून, है ना, तो जून करेंगे, सॉरी जुलाई करेंगे, फिर जून करेंगे, मई करेंगे, ऐसे करके बैकवर्ड में चलेंगे, ठीक है। धीरे धीरे एक तो एक स्टेप पीछे चलते रहेंगे। देखो इसलिए कह रहा हूँ ना, जो खबर अभी आ गई, मान लो पहले भी रही है ना, मान लो अभी मैंने अगस्त में पढ़ा ना, इसके पहले भी मान लीजिए सेम खबर आई है कुछ अंतर के साथ, तो यहाँ अपडेट हो, हो ही गया है, तो वहाँ पढ़ने की उसको ज़रूरत नहीं है, इसलिए बैक जा रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखना, हो जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर लीजिए, इसका Telegram पे पीडीएफ भेज दूँगा, उसको ज़रूर वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए all the best to all of you, फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।